Welcome to Maths Magic Academy. Students, हम कर रहे थे चैप्टर नंबर सेवन, हमने Coordinate Geometry स्टार्ट किया हुआ है और हमने सेवन पॉइंट वन कंप्लीट कर ली है। सेवन पॉइंट टू के भी हमने जो फर्स्ट फोर सम है वो हमने लास्ट वीडियो में कर लिए थे। आज हमने करना है उसका फिफ्थ सम। और अगर किसी भी स्टूडेंट ने पहले फोर सम वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले आप उसे देखिए, क्योंकि डायरेक्ट आपको फिफ्थ सम समझ नहीं आएगा, क्योंकि पूरा बेसिक जो है इसका मैंने फर्स्ट वीडियो में करवाया हुआ है। सो प्लीज़ सर्च कीजिए और जो पहले फोर सम वाली वीडियो है उसे देखिए, देन उसके बाद आपने ये फिफ्थ सम से जो स्टार्ट करनी है। चलिए चलते हैं फिफ्थ सम की तरफ। सबसे पहले देखते हैं स्टेटमेंट। स्टेटमेंट मैं आपको बुक से ही दिखा रही हूँ। स्टेटमेंट है हमारे पास, फाइंड द रेशो। हमने जो फोर्थ सम किया था उसमें भी हमने रेशो फाइंड आउट की थी। जब भी रेशो फाइंड आउट करनी है तो हम क्या लेते हैं, रेशो क्या लेट कर लेते हैं, के रेशो वन। तो इसमें दो पॉइंट दिए गए हैं, ए एंड बी जो है हमने उसको मिलाना है, तो जो उसकी रेशो है फाइंड आउट करनी है, और हमें इतना बताया गया है divided by the X axis. पिछले सम में हमें दिया था, एक पॉइंट दिया था, ये एक्स एंड वाई हमें दिए थे। इस बार हमें एक्स एंड वाई सीधी तरह से नहीं दिए हैं, बट इनडायरेक्टली हमें उन्होंने बता दिया। यहाँ पर लिखा है is divided by the X axis. जो ये लाइन है ए बी है वो किसे कट कर रही है, वो एक्स एक्सिस को कट कर रही है। अभी एक्स एक्सिस के ऊपर वाई की वैल्यू कितनी होती है, पिछली वीडियो में मैंने बताई थी स्टार्टिंग में ही कि एक्स एक्सिस में जो वाई की वैल्यू है वो कितनी होती है, हमेशा जीरो। चलिए मैं आपको फिगर बना के ये करके दिखाती हूँ। तो इस तरह है, यह हमारे पास है, ए है मेरे को गिवन उन्होंने दिया है one and minus five, then B उन्होंने दिया है माइनस फोर एंड फाइव। तो ये बोला कि एक्स एक्सिस के ऊपर कट करती है, यहाँ पर कहीं पर भी करती है, मेरे को नहीं पता कहाँ कट करती है। रेशो मेरे को कितनी लेनी होगी, के रेशो वन, हम इसी फॉर्म में लेट करते हैं। देन एक्स एक्सिस बोला है, एक्स एक्सिस के ऊपर वाई की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। ठीक है, ये तो मैंने सीधी लाइन बना ली है। अगर मैं इसको ग्राफ में बनाऊंगी तो मैं आपको छोटा सा बना के दिखाती हूँ बिना पॉइंट लिए ही। देखिए वन कहाँ होगा, यहाँ पर, माइनस फाइव कहाँ होगा, यहाँ पर नीचे कहीं, मैंने यहाँ पर इसका पॉइंट ले लिया, ए पॉइंट ले लिया। देन मैंने बी पॉइंट लेना है, माइनस फोर, माइनस फोर कहाँ है, माइनस फोर हो गया यहाँ कहीं पर, फाइव कहाँ हो गया, यहाँ कहीं पर। सो ये पॉइंट लिया मैंने अभी ए एंड बी। अभी हम ए एंड बी को जब देखते हैं, ए एंड बी कट किया, ये एक्स एक्सिस के ऊपर उन्होंने हमसे इस पॉइंट का नहीं पूछा, इस, इस पॉइंट का पूछा एक्स एक्सिस के ऊपर कि यहाँ पर किस, अगर कितनी रेशो होगी कि ये मतलब कि ये इधर कितना पार्ट होगा और जो नीचे है वो कितना पार्ट होगा। उन्होंने हमसे इसके बारे में पूछा है। आ, ये मे बी कॉपी नीचे थी, मैं आपको ये दोबारा से बता देती हूँ। सबसे पहले मैंने वन एंड माइनस फाइव लिया, यहाँ तक हो गया वन और यहाँ पर हो गया माइनस फाइव, ये पॉइंट बन गया मेरा यहाँ पर। Then लिया minus four and five, minus four यहीं कहीं होगा, फाइव यहीं कहीं होगा, मिल गया कुछ ऐसा। Then मैंने इस लाइन को जोड़ दिया है। तो उन्होंने हमसे इसकी रेशो पूछी है, यहाँ पर रेशो कितनी बनेगी, यहाँ पर समथिंग कुछ पार्ट यहाँ पर है, कुछ पार्ट कुछ भी हो सकते हैं, इधर टू पार्ट हो सकते हैं, इधर थ्री पार्ट हो सकते हैं, बट हम तो निकालेंगे, एस्टिमेट नहीं लगाएंगे हम अपना। तो अभी है एक्स एक्सिस है ये लाइन, इसके ऊपर एक्स की पॉइंट की वैल्यू कितनी होगी, कुछ भी हो सकती है, मेरे को नहीं पता यहाँ पर माइनस वन है, माइनस टू है, माइनस थ्री, मैं तो निकाल के देखूंगी। Then Y, Y की मेरे को गारंटी है कि इसमें वाई जीरो ही होगा, क्योंकि वाई तो इसमें आ ही नहीं रहा, वाई तो इधर है, वाई का तो अगर यहाँ पर भी पॉइंट आ जाए तो कोई ना कोई वाई की वैल्यू हो, होगी, यहाँ पर कोई पॉइंट आ जाए तो वाई की वैल्यू होगी, इसमें तो वाई है ही नहीं, वाई का कोई पॉइंट, इसके ऊपर तो वाई का कोई पॉइंट नहीं है। तो इस बात की गारंटी है कि जो वाई का पॉइंट है वो जीरो ही होगा। सो जब भी हमें बोला होगा एक्स एक्सिस पर डिवाइड हो रहा है तो हमने लेना है पॉइंट, जो लेना है एक्स कॉमा जीरो लेना है। अगर यही उन्होंने मेरे को बोला होता कि वाई एक्सिस पर कट है, यहाँ पर कट है, तो मैंने पॉइंट लेना था जीरो कॉमा वाई, आगे एक्स का होता है पीछे वाई का होता है। स्टूडेंट्स गलती कर देते हैं, वाई कॉमा जीरो ले लेते हैं, नहीं सारा सम गलत हो जाएगा, that is zero comma y. ठीक है, पूरा बेसिक मैंने इसका आपको समझाया है, अगर आप इस, इसको इस तरह से समझोगे तो आपको बहुत ईजीली ये आ जाएगा। चलिए चलते हैं, अब इसको मैं पूरा आपको लिख के बताती हूँ इसको कैसे लिखना है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारे फिफ्थ की तरफ। सबसे पहले हम लिखेंगे हमने कौन सा पॉइंट लिया है, लेट, इसको मैंने पी मान लेती हूँ, पी कौन सा पॉइंट है, एक्स जीरो। ठीक है, पॉइंट जो मैंने एक्स जीरो लिया है। Then which divides, which divides the line segment, line, line segment से मीनिंग ए बी से है, एट पॉइंट्स ए का कितना पॉइंट है one and minus five, and B का कितना पॉइंट है minus four and five in ratio. Ratio हमने कितनी लेनी है, के रेशो वन। रेशो कितनी लेनी है, के रेशो वन। के पूरा मैंने आपके सामने बनाया इसका, उस दिन मैंने आपको फॉर्मूला याद, याद करवाए थे। फॉर्मूले क्या था, formula M one X two M two X one upon M one plus M two. Then Y का क्या था, M one Y two M two Y one upon M one plus M two. ठीक है, ये थे। तो अभी वैल्यू पुट करते हैं। मैंने उस दिन आपको एरो ला के भी बताए थे, इसको इसके साथ, फिर इसको इसके साथ, नीचे ये वाला सेम उसी तरह से अगर आपने करना है तो आप उसी तरह से भी कर सकते हो। एक्स की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, एक्स ही है, तो ये मेरे पास होता है X one Y one X two Y two ये हो गया मेरे पास M one, M two, X and Y, ठीक है। ये फिगर सिर्फ समझाने के लिए आपको मैंने बताई है, वहाँ पर बनानी ज़रूरी नहीं है, ये भी ज़रूरी नहीं होती, पर अगर आप बनाते हो तो आपको इजीली जो वैल्यूज़ है वो दिखती है, पता लगेगा कहाँ से क्या आ रहा है, सब इजीली सब सब कुछ दिखाई दे, देता है हमें यहाँ पर। चलिए चलते हैं एम वन की तरफ। एम वन है के, एक्स टू है मेरे पास माइनस फोर, एम टू है वन, एक्स वन है वन, देन नीचे कितना आ गया के प्लस वन, वाई की वैल्यू कितनी है zero, M one, M one K, Y two कितना है फाइव, एम टू वन, यहाँ पर है वाई वन है माइनस फाइव, नीचे कितना आ गया M one plus M two. देखिए वैल्यू जो है मैंने पुट कर दी है, तो अभी देखिए इसमें ना तो के है ना तो एक्स है, क्या हम निकाल पाएँगे इसमें? ना तो के है ना तो एक्स है, हम नहीं फाइंड आउट कर पाएँगे, इससे हमें कुछ नहीं फाइंड आउट होगा। इधर सिर्फ के है, मैं इस तरफ को सॉल्व करूँगी तो मेरे को आंसर मिलेगा के का। सबसे पहले मैंने रेशियो ही फाइंड आउट करनी है, इसका कोई लेना देना नहीं अभी तक। देन यहाँ पर के प्लस वन गया उसके पास, ये बन गया के प्लस वन, ये बन गया फाइव के देन माइनस फाइव, ठीक है। अभी किसी भी चीज को जीरो के साथ मल्टीप्लाई किया that is zero, five K minus five, five को हम इधर ले आते हैं, five equals to five K, that is same thing, five K equals to five. K की वैल्यू कितनी आ गई है फाइव, इधर मल्टीप्लाई इधर आके किसका हो गया डिवाइड का, तो यहाँ पर के की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई है वन, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास जो रेशो है, रेशो मेरे पास कितनी बनी, रेशो थी मेरे पास कुछ इस फॉर्म में के रेशो वन, तो रेशो यहाँ पर मेरे पास बन गई है वन रेशो वन, ठीक है। उसके बाद इस समय उन्होंने हमसे पूछा था also find the coordinates of the point of division, कि जहाँ पर डिवीजन हुई है इसका कोऑर्डिनेट भी हमें बताएँ। हमें means X comma zero point है यहाँ पर डिवाइड हो रहा है। आ, एक मिनट मैं नीचे करती हूँ। सबसे पहले ये find out X comma zero, ये पॉइंट ऑफ डिवीजन है, उन्होंने हमसे इसके बारे में पूछा है। मीन्स मेरे को क्या फाइंड करनी पड़ेगी यहाँ पर एक्स, क्या फाइंड आउट करनी पड़ेगी एक्स। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ फाइंड आउट किया है, ये मैंने बनाया था पहले। यहाँ से मेरे पास अभी के की वैल्यू कितनी आ गई है वन, के की वैल्यू वन आ गई तो मैं इसमें पुट कर देती हूँ। पुट यहाँ पर इसको वन दे देते हैं। आ, हमने इसके नीचे ये जो अब किया ना, इसके नीचे ये करना है क्योंकि के की वैल्यू तो अभी हमारे पास अब आई है, पर मेरे पास थोड़ी स्पेस नीचे कम है तो फिर मैं यहाँ से शुरू कर देती हूँ, ठीक है। अभी क्या करना है हमने, put K equals to one in one. तो यहाँ पर देखिए आ, इसको थोड़ा सा यहाँ पर मैं और सॉल्व कर दूँ, आपने आगे करना आगे कर लेना। ये बन गया minus four K plus one upon K plus one, ठीक।
इसमें अब हम के की जगह पर कितना पुट करेंगे, वन। एक्स माइनस फोर के की जगह पर हमने वन पुट किया, देन वन नीचे आ गया वन प्लस वन। एक्स की वैल्यू आ गई minus four plus one upon two. X की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस थ्री अपॉन टू। ठीक है, तो ये पॉइंट है मेरे पास कितना आ गया, माइनस थ्री अपॉन टू। जो हमें रिक्वायर्ड पॉइंट था वो कितना बन गया मेरे पास, minus three by two comma zero. ये मेरे पास बना है आंसर। ठीक है जी, चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। सबसे पहले मैं आपको बुक से स्टेटमेंट दिखाती हूँ क्या है उसमें। क्वेश्चन नंबर सिक्स के पास चलिए। इफ हमें फोर पॉइंट्स दिए हुए हैं, वर्सेस दिए हुए हैं one comma two, four comma y, x comma six, three comma y. ये है पैरेललोग्राम के वर्सेस, उसके कॉर्नर्स हैं, ऑर्डर में दिए हैं। तो उन्होंने हमको एक्स वाई निकालने को बोल दिया है। ठीक है, हमें इसमें जो इसका रूल है कोऑर्डिनेट का क्या होता है वो हमें पता होना चाहिए। चलिए करते हैं इसको स्टार्ट। सबसे पहले नेक्स्ट पेज लेती हूँ मैं, आते हैं फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। हमें सबसे पहले हमें जो पॉइंट दिए हैं मैं उनकी हेल्प से फिगर बना लेती हूँ। मेरे पास को पैरेललोग्राम गिवन है ना, तो मैंने पैरेललोग्राम बना ली, ए बी सी डी। और हाँ, जो वर्सेस है हमने ऑर्डर में लेने हैं, आप ऐसा नहीं कर सकते ए बी फिर इधर सी डी, मतलब कि जिस तरह मर्जी लिख लो, हमारा सर्कल घूमना चाहिए ए बी सी डी। या मैं इसको ऐसे लिख दूँ ए बी सी डी, बिल्कुल ठीक है, ऐसे लिख दूँ A B C D, but A B C D भी मेरा हाथ उठ गया ना, मैंने हाथ उठा के नीचे लाइन, ये गलत हो जाएगा। ए बी सी डी ये गलत हो जाएगा। किस तरह लिखना है हमने, ए बी सी डी, पूरा मतलब कि उसकी जो रोटेशन है वो बननी चाहिए। सबसे पहले हम देखते हैं क्या है हमें, हमें चार पॉइंट्स गिवन है। ए गिवन है हमें one comma two, then four comma y, then x comma six, then three comma y. सबसे पहले आपने बताना है, यहाँ पर लिखना है सारा। ए कितना है वन टू, बी है मेरे पास फोर वाई, सी मेरे पास है x comma six, and D है आर वर्सेस ऑफ पैरेललोग्राम। ठीक है, ये हमारे पास पैरेललोग्राम के हमें वर्सेस गिवन है, वर्सेस जो है, तो अभी हमें X and Y find out करना है। तो हमें पैरेललोग्राम की जो प्रॉपर्टीज़ हैं इसमें वो पता होना चाहिए। हमें ये पता है कि जो पैरेललोग्राम के डायगोनल्स हैं वो आपस में बाइसेक्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसके डायगोनल्स बना लेती हूँ।
डायगोनल्स हो गए A C and B D. हमें ये पता है, सबसे पहले मैं लिखूंगी यहाँ पर कि जो जो हमने करना है वो सारा लिखना है। We know that diagonals, diagonals of a parallelogram bisect each other. ठीक है, हमें ये पता है कि जो इसके पैरेललोग्राम के डायगोनल है वो बाइसेक्ट करते हैं। मीन्स यहाँ पर बाइसेक्ट होता है मिड, बिल्कुल जितना इधर है उतना ही उधर है, जितना इधर है उतना ही उधर है। मीन्स इसमें कुछ मिड पॉइंट कुछ आ गया ना, मिड पॉइंट आ रहा है। मिड पॉइंट का फॉर्मूला भी मैंने उस दिन आपको करवाया था, क्या था सभी को याद है मिड पॉइंट का formula? That is x one plus x two upon two and y one plus y two upon two. ठीक है, x one plus x two upon two, then y one plus y two upon two. सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पर coordinates of mid point of AC equals to coordinates of mid point of BD. ठीक है, AC and BD के जो है, देखिए इसका मिड पॉइंट कहाँ है, यहाँ पर, इसका मिड पॉइंट कहाँ पर है, यहाँ पर। मीन दोनों के जो मिड पॉइंट है वो आपस में क्या हो गए, इक्वल। तो मैंने फॉर्मूला लगाना है, पहले मैं लगाऊंगी AC के ऊपर। देखिए ये है x one y one x two y two, हमने क्या लगाना है, एक्स वन, ये है x one y one x two y two, ये है x one plus x two upon two, y one plus y two upon two. ठीक है, अभी मैं इसको लिख रही हूँ डायरेक्ट। ये मेरे पास बना one plus x by two, comma डाल के two plus six by two. Then इसी तरह इसके लेने हैं बी डी के, फोर प्लस, इसको, इसको अभी आपको दिखाती हूँ मैं, four plus three by two, then y plus five by two. ठीक है, ये मेरे पास बना four plus three by two, y plus five by two. ये बना मेरे पास one plus x by two, ये बना मेरे पास eight by two, seven by two, then y plus five by two. ठीक है, ये मेरे पास बना। अभी देखिए जो फर्स्ट वाला है उसको हम फर्स्ट के इक्वल कर देंगे, जो पीछे वाला है उसको हम पीछे वाले के इक्वल कर देंगे। ये मेरे पास बना one plus x by two कितना आ गया seven by two, then eight by two कितना आ गया y plus five by two. Two के साथ टू कितना हो गया कैंसिल, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ये प्लस वन उधर जाके माइनस वन, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स, then to four ज़ा एट, वाई प्लस, और इजी रहता अगर हम यहाँ से यू, इस, इस तरह से ये टू काटते, ठीक है, और इजी होना था।
एक स्टेप और बच जाना था, टू फोर एट, पर मैंने काट दिया था, चलो वो भी गलत नहीं है, पर उस तरह से काटते तो और इजी होना था, आंसर वही आना था हमारा। प्लस का फाइव इधर आके माइनस का फाइव, देन वाई की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, थ्री। सो मेरे पास जब वाई की वैल्यू आई है वो है थ्री एंड एक्स की वैल्यू कितनी आई है, सिक्स। सो मेरे पास ये है मेरा आंसर, ठीक है। ये थोड़ा ऊपर करूँ, ये है मेरे पास इसका आंसर, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में सबसे पहले हम स्टेटमेंट से पढ़ेंगे क्या लिखा है क्वेश्चन नंबर सेवन, क्या बोल रहा है हमें, बुक से दिखा रही हूँ क्वेश्चन नंबर सेवन। हाँ जी, बोला उन्होंने, कहते कि ए बी डायामीटर है, उसका हमें सेंटर गिवन है, सेंटर गिवन है, ए पॉइंट नहीं पता, बी पॉइंट हमें दिया हुआ है। सबसे पहले कुछ थोड़ा सा इसको फिगर की हेल्प से मैं आपको समझा देती हूँ। ये है मेरे पास, इस तरह से हो गया, ए बी सेंटर कितना हो गया, ओ। सेंटर मुझे गिवन था, सेंटर मुझे गिवन था two minus three, then A, A point मेरे को गिवन ही नहीं है। यहाँ पर मैंने एक्स वन या कुछ भी लगा लो, एक्स वन वाई वन लगा लो आप, या एक्स वाई लगा लो, पर कंफ्यूज मत होना, आगे हम इसको एक्स वाई देते हैं नाम, तो मैंने एक्स वन वाई वन ही लगा दिया। देन बी कितना है, वन कॉमा फोर, ये हमें गिवन है, ये हो गया एक्स टू वाई टू, ये मेरे पास है एक्स एंड वाई, ठीक है। सारे पॉइंट्स मैंने यहाँ पर लिख लिए हैं। अभी क्या है, हमें डायामीटर और सेंटर इसका रिलेशन पता है। डायामीटर के बिल्कुल हाफ में, बिल्कुल मिड में क्या होता है उसका सेंटर। इसमें भी डायामीटर और सेंटर की बात है, तो मेरे को यहाँ पर ये पता लग रहा है कि हमें यहाँ पर मिड पॉइंट थ्योरम ही यूज करनी है, मिड पॉइंट फॉर्मूला है वो ही यूज होगा, क्योंकि इसमें मिड पॉइंट की बात चल रही है, ठीक है जी। हुण अभी हम लिखेंगे सेंटर है, इसमें सेंटर की बात है। सबसे पहले हम बता देते हैं centre is mid point, mid point of diameter A B, ठीक है, हमें पता है। सो मिड पॉइंट है तो हम मिड पॉइंट का ही लगाएंगे फॉर्मूला। तो देखिए यहाँ पर X one plus X two upon two क्या बनता है मेरे पास। सबसे पहले होता है एक्स, मैं सबसे पहले एक बार फॉर्मूला लिख लिख देती हूँ, X one plus X two upon two, then Y का क्या होता है, Y one plus Y two upon two. आपने सीधी वैल्यू पुट करनी है। अभी एक्स की वैल्यू कितनी है टू, वाई की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, एक्स वन की, एक्स वन की है, एक्स वन नहीं है, नहीं है, एक्स टू की है वन। ये मेरे पास बना two equals to X one plus one upon two, then Y का मिला minus three equals to Y one ऐसे ही रहेगा, वाई टू की वैल्यू कितनी है फोर अपॉन टू। सारी इसमें वैल्यू देखनी है, हमने पुट करनी है, मैंने अभी बोल दी है तो क्योंकि मैंने अभी नेक्स्ट पेज पे जाके इसको फिल करना है, ठीक है। चलो अभी हम इस वैल्यू को फिल करते हैं। सारा मैंने पीछे लिखा था क्या क्या था, तो पहले था मेरे पास यहाँ पर टू मैं यहीं पर इस, अब उसके बाद था x one plus x two था, उसकी वैल्यू थी वन देन टू, देन दूसरा था इधर से वाई का था थ्री, देन था y one y two upon two, ठीक है। ये बन गया टू टू ज़ा फोर एक्स वन प्लस वन माइनस का वन कितना हो गया एक्स वन, एक्स वन की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास थ्री, ठीक है। उसी तरह उधर क्रॉस कर दीजिए, थ्री टू या six y one plus four plus का फोर कितना हो गया माइनस का four then y one, y one की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास माइनस टेन। सो मेरे पास जो दो पॉइंट है, एक के जो पॉइंट है एक बना है थ्री एंड एक बना है मेरे पास माइनस का टेन, ठीक है। चलिए ये अभी हमारे जो तीन क्वेश्चन हैं इसमें वो कंप्लीट हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हमने कौन कौन सा किया इसमें, फिफ्थ किया है, सिक्स्थ किया है एंड सेवन्थ किया है। तीन क्वेश्चन हमारे इस वीडियो में हमने कंप्लीट किए हैं। जो थर्ड क्वेश्चन अभी भी हमारे पेंडिंग है उसकी आपको नेक्स्ट वीडियो में वो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। सेवन तक हमने ये कर लिया है, सिक्स भी हमने कर लिया है। तो जो नेक्स्ट थ्री क्वेश्चन है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह की जो वीडियो है वो आप तक आती रहेंगी। और मुझे कमेंट करके बताइए आपको पहले किस चैप्टर के नोट्स चाहिए, जिसके कमेंट्स ज़्यादा आएंगे सबसे पहले मैं उसी चैप्टर के नोट्स हैं वो आप तक सेंड करूंगी। सो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.